नमस्कार, ये नाइन नियूज़ आ देख रहे हैं अपने साथ में हुआ शगरबाद। दिल्ली के मुख्यमन पी अर्विंद केज़िवाल की गिरफतारी के इलाब दातिल की गई याचिका मंगलगार उप हाई कोट ने खारिज कर दिट। इससे पहले हाई कोट के जस्टिस ने केज़िवाल की गिरफतारी को वैद बताया। उपने कहा कि एक सीम और आम आगनी के अधिकार अलग अलग नहीं हो सकते। बोट ने चुनाव से ठीक पहले अर्विंद के जिवार के गिरफतारी को एक राजने के साजिश बताने वाली दरील को भी सिरे से खारज कर दिया जी याजी का खारिज करती हुई हाई कोट ने कहा कि अर्विन के जिवाल को छे महीने से ज्यादे वक्त तक समन दी गए लेकिन वो एक भी समन पर उपस्थित नहीं हुए इसी जिवाल को जाच में शामिल करने के लिमान के अलावा लेना इसके अलावा और कोई विकल्प नहीं था पढ़ें हाई कोट ने फैलस्टला सुनाते हैं वक्त क्या कुछ कहा यह चलिए हम भी आपको बताते करें आइकोर ने कहा था कि सरकारी गवाहों पर सवाल उठाया जा रहा है यह नियाए प्रत्रिया पर सवाल उठाने जैसा है सरकारी गवाहा उन्हीं निदेशाले के आदेश पर बनाया गया था कि जिवाल के वकील अमशीनिक मनुसिंगी द्वारा सरकारी गवाहों को गगा देने वाले जैचंद कहने की दलिल पर उती कहाँ कि अश्यर्य है कि क्या ये दलिल सुकार करने के बराबर होगी इस सरकारी गवाहा और याचिका कत्ता कधित यूजना का है साते जस्टिस ने ये भी कहा कि अगर इतने विद्वान और जिन सरकारी गवाहों को जैचंद कहेंगे तो ये कहने के बराबर होगा कि वे देश द्रोखी हो गए है कोट ने रेडी के भाजुपा को पंड़ देनी और मंगुटा से मंच्याहे बयान लेने के बाद भाजुपा की सहयोगी पार्टी के ओर से लुग सभावे वमिद्वार बनाने के दावों पर भी बात रखी है कोट को पूरी सरुकार नहीं है कि किस ने किस को टिकेट दिया किस ने चेंदर के लिए लेक्टोरल बॉंड खरीदे ओर्ट सिर्फ सांश्योपती विचार करेगी सबस्क्राइब एहं पूर्ट नी इस्तंवागी में इवी द्वारा पी अमेले की धारा संटर को इपर करार रखा है जिसको टहते हैं किसी कम्प्टी को पी इमेले के दारी में लासके व्लाल के लिए इस वेडियो में इतना ही ने शक्रटोपी की तौम खबरों के लिए दे के रही आसे इनाइब